हेलो गाइस, अगर आपने भी अपने Jio number पर एक caller tune लगा रखी थी और आप अब चाह रहे हो कि भैया मुझे उस caller tune को बंद करना है या फिर डीएक्टिवेट करना है, तो आप उस caller tune को कैसे बंद कर सकते हो। मतलब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Jio के नंबर पर लगाई गई caller tune को या फिर रिंगटोन को कैसे बंद कर सकते हो या फिर डीएक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखना गाइस, एंड तक देखना। बट उससे पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि अपने यूट्यूब चैनल पर ऐसी कमाल कमाल की वीडियोज़ आती रहती हैं जिनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलती है, ठीक है गाइस। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने भी Jio की कोई भी caller tune लगाई है तो उसके लिए आपने Jio ऐप का यूज़ करा होगा, ठीक है। अगर नहीं करा है तब भी आप डीएक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है। अगर करा है तो आपने पहले से इंस्टॉल करा होगा, ठीक है। अगर नहीं करा है तो भी आप इसे इंस्टॉल कर लें, क्योंकि फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप उसे कैसे डीएक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है। तो आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से, बिल्कुल फ्री में ऐप ये मिल जाएगा देखने को, साथ ही साथ बिल्कुल ऑफिशियल ऐप है Jio का ही, ठीक है। तो इसे डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। जैसे ही गाइज आप इसे ओपन करोगे तो ये कुछ स्टेप से ओपन होगा। ओपन होने के बाद आपको नीचे ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिलती हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हो रिचार्ज का, Jio टून्स का। तो आपने जो भी Jio tune सेट करी होगी वो यहाँ से ही सेट करी होगी। तो आपको Jio टून्स पे टच कर देना है। जैसे ही आप Jio टून्स पे टच करोगे गाइज तो ये कुछ स्टेप से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग होता है। लोडिंग होने के बाद आप देखोगे आपने जो भी रिंगटोन लगाई है वो यहाँ पे देखने को मिलेगी, माई Jio tune. साथ ही साथ कौन सी Jio tune है वो भी आपको देखने को मिल जाएगी और कितने दिन में एक्सपायर होगी वो भी देखने को मिल जाएगा, एक्सपायर्स इन 27 डेज, ठीक है। बट इसे हम अभी डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे डीएक्टिवेट का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। तो जैसे ही आप इस पर टच करोगे गाइज तो अब ये कह रहा भैया आपको डीएक्टिवेट करना है यस या नो, तो हमें करना है तो हम यस पे टच कर देंगे। जैसे ही आप यस पे टच करोगे तो आपकी जो भी Jio tune थी वो डीएक्टिवेट हो गई है, ठीक है। इसके बाद आपके मोबाइल पर तुरंत मैसेज आ जाएगा कि आपने जो भी jio caller tune थी उसे डीएक्टिवेट कर दिया है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप किसी भी jio caller tune को डीएक्टिवेट या फिर बंद कर सकते हो। अगर आपके में कुछ दिक्कत हो रही है या प्रॉब्लम हो रही है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई या फिर सॉल्यूशन बता दूंगा, ठीक है। इस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।